हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में और उसके बाद पूरा डिटेल देखेंगे, फिर उसके बाद सिलेबस के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद स्ट्रैटेजी के बारे में बात करेंगे। ठीक, तो आइए सबसे पहले आप देख लीजिए आराम से। आपने देख लिया होगा जो वैकेंसीज है वो Central Silk Board रिक्रूटमेंट है 2022-2023। ठीक है, जो टोटल पोस्टें हैं वो 142। बात कर लेते हैं कि कब ये फॉर्म भरा जाएगा, तो 24/12/2022, 24 दिसंबर से भरा जा रहा है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 16 जनवरी 2023 है। बात कर लेते हैं कि ग्रुप ए में कौन कौन सी पोस्टें हैं, तो मतलब ग्रुप ए में आ, जो फीस की बात की जाए तो you R, O B C और ई डब्ल्यू एस की एक हज़ार रुपया है। ग्रुप बी में you R, O B C और ई डब्ल्यू एस की सात सौ पचास रुपये है। एस सी एस टी की बात की जाए तो जीरो फीस है और फीमेल अगर कैंडिडेट है तो जीरो फीस है। बात करते हैं कि एज क्या रखी गई, तो मिनिमम अट्ठारह, मैक्सिमम कितना पैंतीस साल। ये हो गया एज के बारे में। अब बात कर लेते हैं कि पोस्ट नेम क्या है, तो पोस्ट नेम है UDC. टोटल इसमें जो पोस्टें दी गई हैं 85 और Eligibility क्राइटेरिया जो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो दिया गया है वो बैचलर डिग्री होनी चाहिए, English typing thirty thirty five word per minute और हिंदी थर्टी वर्ड पर मिनट, और जो एज है वो अट्ठारह से पच्चीस साल होनी चाहिए। कुछ डिटेल जैसे पूरा मैं नहीं लिखा हूँ क्योंकि बोर्ड है, तो आप क्या करोगे जब आप फॉर्म भरोगे तो उससे पहले आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आपको सही से देख लेना है। उसके बाद आता है Stenographer की, टोटल है इसमें चार पोस्टें और bachelor degree with five years experience, dictation आपकी होनी चाहिए टेन मिनट में eighty word per minute, transcriptions on computer fifty minute in English and sixty five minute Hindi, और जो एज रखी गई है अट्ठारह से पच्चीस साल। नेक्स्ट जो पोस्ट है फील्ड असिस्टेंट की, तो टोटल एक पोस्ट दी गई है। आपका जो टेंथ मैट्रिक एग्ज़ाम पास होना चाहिए और डिप्लोमा इन सेरिकल्चर, एज जो बिलो होनी चाहिए वो पच्चीस साल से नीचे। फिर नेक्स्ट पोस्ट है कुक ग्रुप सी की, तो दो पोस्टें दी गई हैं, diploma in catering with three years experience, age अट्ठारह से पच्चीस है। नेक्स्ट जो पोस्ट है कंप्यूटर प्रोग्रामर की, एक पोस्ट दी गई है, उसमें bachelor degree with second class in computer science and two year experience आपका होना चाहिए मैंडेटरी। ठीक है, उसके बाद असिस्टेंट सुपरिटेंड सुपरिटेंडेंट का जो है ग्रुप बी पच्चीस पोस्टें हैं। Bachelor degree with five years experience, age limit, ठीक है, not exceeding thirty year, thirty तीस साल से अधिक नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद कर लेते हैं कि असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट और टेक्निकल का ग्रुप बी का पाँच पोस्टें दी गई हैं। Bachelor degree with fifty percent marks in किसमें होना चाहिए, जूलॉजी में हो या बॉटनी में हो या एग्रीकल्चर में होना चाहिए, ठीक। अब बात कर लेते हैं कि स्टेनो ग्रेड्स फर्स्ट की टोटल चार पोस्टें हैं। Bachelor degree with five year experience, आपकी डिक्टेशन होनी चाहिए ten minute at one twenty word per minute, transcriptions on computer और five minute English, nine minute in Hindi. उसके बाद बात कर लेते हैं कि लाइब्रेरियन एंड इंफॉर्मेशन, दो पोस्टें टोटल हैं। बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन लाइब्रेरी साइंस और library information science with two year experience होना चाहिए मिनिमम, ठीक। नेक्स्ट है जूनियर ट्रांसक्रिप्शन हिंदी, टोटल चार पोस्टें हैं। Master degree Hindi with experience होना चाहिए। और इसके बाद assistant director group A, total चार पोस्टें हैं। आपका सी ए से है या सी एस से या एम बी ए या M com, age limit below thirty five year. ये हो गया आपका डिटेल कि इसमें क्या क्या चीज़ें मैंडेटरी हैं, किस तरीके से पूछा जाएगा, मतलब क्या क्या आपकी Eligibility क्राइटेरिया है। अगर ये पूरा होता है तो ये ये डिपार्टमेंट का आपको पोस्ट आप भर सकते हो। उसके बाद जो मैंने बताया है वो है सिलेबस, वो मैंने बता दिया है, उसको आपको सही से देखना है। सबसे अच्छी बात क्या है कि जो भी सिलेबस दिया हुआ है, जैसे जनरल मैथ्स है, इंग्लिश इंग्लिश का दे दिया है, रीजनिंग का दे दिया और इंग्लिश और जीए का दे दिया, तो उसमें टॉपिक वाइज सब डिटेल क्लियर कर दिया कि ये टॉपिक से पूछा जाएगा, तो उसी टॉपिक को आपको पढ़ना है, बिल्कुल उससे अधिक नहीं पढ़ना है। चाहे पेपर प्रीवियस ईयर मिले चाहे ना मिले, लेकिन अगर वो उस टॉपिक क्लियर कर लिया है तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक मतलब ये है कि फालतू चीज़ें नहीं पढ़नी, सिर्फ वो देखना और उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी स्टार्ट कर देनी है। इससे रिलेटेड कोई डाउट, सिलेबस से रिलेटेड कोई डाउट, तो कोई भी डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं और मैं सभी क्वेश्चन का आंसर आपको देने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
तो सिलेबस की बात करते हैं तो सिलेबस फॉर असिस्टेंट डायरेक्टर और एडमिन असिस्टेंट फाइनेंस और अकाउंट एंड ऑडिट का, ठीक है। तो इसमें जो सब्जेक्ट दिया गया असिस्टेंट डायरेक्टर एज अ, ठीक है, common computer based test में भी कंडक्टेड फॉर असिस्टेंट डायरेक्टर, ठीक। इसमें जो है देखिए जन जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स का दस क्वेश्चन दस, ठीक है, दस क्वेश्चन दस मार्क्स का होगा, टाइम ड्यूरेशन दस, ठीक है। और common communication in English vocabulary, ठीक है, ठीक दस क्वेश्चन दस मार्क्स का, ठीक टोटल। और इसमें टाइमिंग वही टोटल दस मिनट दिया जाएगा। Cash book and its maintenance, ठीक है, वो भी ठीक। General finance rules and its application twenty question twenty marks का होगा, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन दस मिनट का दिया जाएगा। उसके बाद आएगा finance and acts bills stores maintenance and including construction establishment and administration and audit, तो इसमें फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, फिफ्टी मार्क्स का होगा और टाइम ड्यूरेशन जो दिया जाएगा वो चालीस मिनट का दिया जाएगा, ठीक है। और जो आपका पेपर होगा वो दोनों हिंदी और इंग्लिश में, दोनों में लैंग्वेज में आप सेलेक्ट, जिसमें आपको अच्छा लगे, ठीक है। टोटल सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स का होगा और टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा साठ मिनट का, ठीक। उसके बाद बात कर लेते हैं कि general knowledge and current affairs, ठीक है, personnel management and industrial relations, ये क्या है कि उसके बारे में जो जो टॉपिक्स दिया गया उसके टॉपिक के बारे में, ठीक है। तो ये आप पीडीएफ जब डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर आप, आपको मिल जाएगा, ठीक। उसके आगे हम लोग बढ़ते हैं थोड़ा सा, ठीक है, बढ़ रहे हैं, ये बढ़ रहा है, ठीक है। अभी उसके मतलब सब्जेक्ट के अब फिर है कि सिलेबस फॉर कंप्यूटर प्रोग्रामर, तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी, ठीक है। तो सेक्शन फर्स्ट सेक्शन सेकंड, तो तो सेक्शन फर्स्ट में है कि mental ability and quant aptitude, इसमें क्या है कि जो मार्क्स जो आपका क्वेश्चन है सिक्सटी, ठीक है, और ड्यूरेशन टाइम दिया गया सिक्सटी मिनट का। सेक्शन सेकंड में जो है टेक्निकल टेस्ट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, इसमें क्या है कि साठ मार्क्स का दिया गया है और टाइम ड्यूरेशन साठ है, ठीक है। टोटल जो टाइम आपका क्वेश्चन होगा वन ट्वेंटी और टाइमिंग दी जाएगी वन ट्वेंटी, ठीक है। और इसमें जो पेपर होगा आपका हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में हो जाएगा, ठीक। तो डिटेल्स ऑफ सेक्शन जो जो टॉपिक दिया गया है वो आप टॉपिक डाउनलोड करके आराम से देख के और इसी जो ये टॉपिक है इसी अकॉर्डिंग आपको भरना है, ठीक। तो उसके बाद बात कर लेते हैं कि जब आप सेकंड मतलब syllabus for conduct common CBT, इसमें है टेक्निकल असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, ठीक है, stenographer, upper division clerk and stenographer. इसका सिलेबस क्या है कि इसके सिलेबस में जनरल इंटेलिजेंस आएगा, जनरल अवेयरनेस होगा, जनरल एप्टीट्यूड होगा, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन होगा। तो तीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन उसके रीजनिंग के होंगे, तीस क्वेश्चन अवेयरनेस के होंगे, तीस क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड के होंगे और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के तीस क्वेश्चन, टोटल वन ट्वेंटी होगा और इसका जो टाइम दिया गया है वन ट्वेंटी, ठीक है। पेपर क्या होगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो इसमें क्या है कि सिलेबस पूरा डिटेल में दिया गया है, आप उसको ध्यान रख लीजिएगा और सही से जो जो डिटेल दिया है सिलेबस का उसी अकॉर्डिंग पढ़िएगा, ज़्यादा आपको पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
अब बात कर लेते हैं candidate who obtain the qualifying marks, अगर पास कर लेते हैं तो CBT may be short listed inviting the typing test computer for the post of UDC and skill test in stenographer for the post of stenographer grade first and stenographer grade second, depending upon the number of post will be filled, uh, which is qualifying nature, जो क्वालिफाइंग नेचर होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि नेम ऑफ पोस्ट और लेवल क्या है, ठीक है। तो स्टेनो ग्रेड, Stenographer ग्रेड फर्स्ट का लेवल सिक्स है, ठीक। तो इसमें डिक्टेशन होगा ten minute at a rate of one twenty word per minute और ट्रांसक्रिप्शन होगा on computer seventy five minute English and ninety five minutes, ninety five minutes Hindi. Third क्या है, skill test shall be conducted only on computer होगा। फिर सेकंड पोस्ट है upper division clerk level four, typing speed of thirty word per minute in English और thirty word per minute Hindi, typing में be conducted on computer. Thirty five word per minute and thirty word per minute correspond to ten thousand five hundred key depression per hour and nine thousand key depression per hour on average five key depression for each word. Time जो आपको दिया जाएगा टेन मिनट से दिया जाएगा। Stenographer ग्रेड सेकंड के लिए लेवल फोर है, डिक्टेशन होगी ten minutes at a rate of eighty word per minute, transcription on computer fifty minutes and English sixty five minutes in Hindi. Skill test भी कंडक्टेड ओनली कंप्यूटर होगा। तो इसके syllabus for recruitment on the post of library information assistant there will be one twenty question and duration, duration for completion of C B T two two hours होगा, ठीक। तो इसके बाद जो कंप्यूटर मोड ऑफ एग्ज़ाम होगा, जिसमें एम सी क्यू और पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड होगा। पेपर फर्स्ट में जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज, इसमें जो है तीस तीस क्वेश्चन होंगे, टाइम ड्यूरेशन तीस तीस मिनट का दिया जाएगा। पेपर सेकंड में लाइब्रेरी मेथड टेक, टेक्निक्स होगा, तो इसमें जो है साठ क्वेश्चन, ठीक, टोटल हो गया वन ट्वेंटी, इधर भी वन ट्वेंटी, और आपका जो पेपर होगा हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। उसके बाद जो बताया गया है कि क्या-क्या सब्जेक्ट है, कि क्या-क्या पूछा जाएगा, ठीक है, तो उसके डिटेल के बारे में बोला गया। फिर पेपर सेकंड में भी सेम एज इट इज़। उसके बाद बात करते हैं, ये हो गया आपका। अब जूनियर इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एग्जामिनेशन स्कीम्स क्या है, उसमें क्या आएगा कि पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड होगा, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग होगी, जनरल अवेयरनेस होगा, जनरल इंजीनियरिंग होगी। तो रीजनिंग में तीस क्वेश्चन, जीए में तीस क्वेश्चन और इंजीनियरिंग के साठ क्वेश्चन होंगे। टोटल वन ट्वेंटी और टाइम ड्यूरेशन वन ट्वेंटी। पेपर आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा, जिसमें आप सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद बात करते हैं, उसके बाद क्या बचा, और syllabus for recruitment of post of junior translator Hindi. अब इसका क्या है, इसमें क्या है कि paper first, paper first objective type, computer based mode, general Hindi, general English दोनों में चालीस चालीस क्वेश्चन हो, चालीस चालीस मार्क के होंगे। सेकंड डिस्क्रिप्शन होगा, transcription Hindi to English and English to Hindi hundred marks का होगा। टोटल उधर भी सिक्सटी मिनट और इधर भी सिक्सटी मिनट। इसके बाद टॉपिक्स दिया गया, क्या क्या पूछा जाएगा उसी टॉपिक से। उसके बाद बात कर लेते हैं syllabus for field assistant examination. तो जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट दिया जाएगा, जीए में पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट, क्वांट एप्टीट्यूड में पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन में पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, वन ट्वेंटी मिनट्स दिया जाएगा और पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। इसके बाद टॉपिक्स आ जाएगा, ठीक। उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब उसके बाद कुक का बात करते हैं। तो कुक में जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग होगा, पच्चीस क्वेश्चन टाइम तीस मिनट दिया जाएगा। जीए में पच्चीस क्वेश्चन तीन, तीस मिनट दिया जाएगा। जनरल इंग्लिश पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट और मैथ्स में पच्चीस क्वेश्चन तीस मिनट। टोटल जो क्वेश्चन है वन हंड्रेड और टोटल टाइम वन हंड्रेड एक सौ बीस मिनट, ठीक। तो और जो पेपर होगा हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। उसके बाद बात करते हैं आगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया कि कंप्लीट हो गया। अब बात कर लेते हैं कि उसका अब मैं डिटेल बता दूंगा। तो पहले मैंने डिटेल बता दिया, उसके बाद सिलेबस बता दिया गया, अब उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है, ठीक है दोस्तों।